Asha ke moti channel में आपका स्वागत है। Gud Ke Fayde. रात में सोने से पहले गर्म पानी के साथ करें गुड़ का सेवन। गुड़ एक ऐसा खाद्य पदार्थ है जो आपको घर की रसोई में ही बड़ी आसानी से मिल जाएगा। इसका सेवन अलग-अलग रूपों में किया जाए तो हमें बीमारियों की चपेट में आने से बचा सकता है। सेहतमंद बने रहने के लिए हमें कई प्रकार के खाद्य पदार्थों का सेवन नियमित रूप से ही करना चाहिए। खाने के बाद हमें अक्सर किसी मीठे पदार्थ को खाने की सलाह दी जाती है ताकि पाचन क्रिया में आसानी हो। इस खाद्य पदार्थ में गुड़ का भी नाम शामिल है, जो आमतौर पर सभी घरों में बड़ी आसानी से मिल जाता है। विभिन्न प्रकार के पकवानों को बनाने में भी गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। इसका अलग-अलग रूप में सेवन करें तो यह हमारी सेहत के लिए काफी फायदेमंद होता है। वजन घटाने के लिए मुख्य रूप से गुड़ के पानी का सेवन करने की सलाह दी जाती है कि जिन लोगों को मोटापे की समस्या है उन्हें नियमित रूप से गुड़ के पानी का सेवन करना चाहिए। इससे वजन को कम करने में प्रभावी रूप से असर दिखाई पड़ने लगता है। पाचन क्रिया को अगर थोड़ी भी समस्या का सामना करना पड़ता है तो यह कई प्रकार की बीमारियों की चपेट में ला सकता है। एक अध्ययन के अनुसार इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती है। फाइबर एक ऐसा पोषक तत्व है जो मुख्य रूप से पाचन क्रिया को सुचारू रूप से चलाए रखने के लिए शरीर के लिए बहुत आवश्यक होता है। गुड़ के जरिए इस पोषक तत्वों की पूर्ति करके पाचन क्रिया को मेंटेन रखा जा सकता है। खून की कमी सबसे ज्यादा गर्भ अवस्था में महिलाओं को परेशान कर सकती है। क्योंकि गुड़ में आयरन की काफी मात्रा होती है, इसलिए महिलाओं के लिए इसका सेवन खून की कमी होने से रोकेगा और जच्चा बच्चा दोनों को स्वस्थ रखने में भी मददगार साबित होगा। पहली और दूसरी तिमाही में गुड़ का सेवन न करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि गुड़ की तासीर गर्म होती है, बच्चे के लिए नुकसानदायक हो सकता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाकर आप कई प्रकार की संक्रामक बीमारियों और कुछ जानलेवा बीमारियों के खतरे से भी बचे रह सकते हैं। गुड़ में मौजूद जिंक और विटामिन सी की मात्रा रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाने के लिए प्रभावी रूप से मददगार साबित होती है। इसलिए जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर है वे गुड़ का सेवन कर सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से हर साल पूरी दुनिया में लाखों लोगों की मौत होती है। इसे हाइपरटेंशन के नाम से भी जाना जाता है। गुड़ में मौजूद पोटैशियम की मात्रा आपके ब्लड प्रेशर को संतुलित बनाए रखने के साथ साथ किडनी स्टोन की समस्या से भी शरीर को सुरक्षा प्रदान करती है। लीवर की क्लीनिंग करना बहुत जरूरी है, नहीं तो यहाँ अल्सर और इन्फेक्शन की भी समस्या हो सकती है। जबकि गुड़ में मौजूद डिटॉक्सिन गुण टॉक्सिक पदार्थों को लीवर से बाहर निकालने का कार्य कर सकता है। इसके लिए आप चाहें तो गुड़ को गर्म पानी में उबालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। गुड़ खाने के फायदे के साथ साथ आपको इसके होने वाले संभावित नुकसान के बारे में भी बताया जा रहा है। अधिक मात्रा में किसी भी खाद्य पदार्थ का सेवन करना नुकसानदायक होता है और गुड़ के साथ भी यही बात लागू होती है। अधिक मात्रा में यदि आप गुड़ का सेवन करते हैं तो यह शुगर, मोटापा और टाइप टू डायबिटीज का खतरा भी बढ़ा सकता है।